ajmer के श्रीनगर रोड मृदंग सिनेमा के पास आईटीसी के गोदाम में बड़ी चोरी की वारदात सामने आई है, जहां दो अज्ञात बदमाशों ने आईटीसी कंपनी का 35 से 40 लाख का माल साफ कर लिया, जिसमें महंगी सिगरेटें व अन्य सामान मौजूद है। मामले की शिकायत अशोका मोटर्स गोदाम के मालिक रोहित द्वारा अलवर गेट थाने में दर्ज कराई गई है। पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी है। वारदात की घटना वहां लगे सीसीटीवी कैमरे में भी कैद हुई है, जिसमें दो बदमाश चोरी की वारदात को अंजाम देते नजर आ रहे हैं, जिसमें एक किशोर भी शामिल है। पुलिस ने पीड़ित की शिकायत पर मुकदमा दर्ज करते हुए सीसीटीवी फुटेज के आधार पर जांच शुरू कर दी है और आरोपियों की पहचान करते हुए आरोपियों की तलाश की जा रही है।
आईटीसी का माल था पूरा, इसमें एफएमसीजी का भी था, सिगरेट भी था।
हम्म।
उसने एफएमसीजी का भी माल लिया और सिगरेट का भी माल लिया है। और सारा जो भी उसने करा है वो पूरा 1.5 घंटे का है अप्रॉक्स, वो सारा सीसीटीवी फुटेज में अवेलेबल है।
किस तरह का माल जो है चोरी हुआ है आपका?
सिगरेट लिया उसने, सारी सिगरेट चेक करके लिए, उनकी सबकी एमआरपी चेक करी है, उसके बाद उसने माल लिया है।
हम्म। हम्म।
किस तरीके का साधन लाए थे साथ में?
वो मारुति इको लेकर के आए थे।
हम्म।
उन्होंने कैमरे के बाहर वाले वायर भी कट करे थे, लेकिन उनको जब दिखा कि और कोई कैमरे दिखते नहीं हैं तो वो सारे अंदर थे, तो रात को दिखा नहीं उसको, इसलिए दूसरे कैमरे में उसकी फुटेज पूरी आ गई है।
हम्म। जी जी।
लगभग कितने जने लग रहे हैं?
कितनी कीमत की सिगरेट होंगी जैसे?
2 जने इसके अंदर, एक तो बच्चा ही है और एक कोई बड़ा आदमी है।
हम्म। कितनी कीमत की सिगरेट होंगी जैसे अगर ये?
ये अप्रॉक्स हमने अभी लगाया नहीं है, लेकिन 35-40 लाख रुपए तक का होगा।
हम्म। कौन सी जगह पर है शोरूम?
शिकायत दी आपने इसको लेकर?
हाँ, एफआईआर करवा दिया ऑलरेडी, अलवर गेट थाने के अंदर,
कौन से थाने में?
कौन सी जगह पर शोरूम है भैया इससे आपका ये?
श्रीनगर रोड पर है, अशोका मोटर्स ajmer.
हम्म।
आपका नाम?
रोहित।
खबर की हो सत्यता हो या खबर की अनकही दास्तां, होगी सच्चाई की वापसी। SKV news, सच्चाई की वापसी।